हाई एवरिवन कैसे हो आप सभी लोग आप आप अच्छे होंगे मैं हू राहुल जैस्वाल एं स्वागत करता हूँ आप सभी का एक बर फिर हमारे यूटूब चैनल जे आर टुटोरियल्स में फ्रेंट्स आज अगेन आपके सामने इक मोश्ट इंपोर्टेंस का लेक्चर वीडियो लेकर आगया और दोस्तों जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे सेवन स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक का आज जो चाप्टर पढ़ने जा रहे दोस्तों इस पर्टिकुलर साइंस चाप्टर पर हम आ चुके हैं दो से तीन लेक्चर लगेंगे दोस्तों और ये चाप्टर पर आपका अपका कम्पलीट हो जाएगा तो आपका तोटल सेवन का साइंस खतम हो जाएगा और अलरी शेवन मैस तो हमने पहले ही कम्पलीट करके रखा हुआ है तो उमीद करता चाप्टर में है in the world of stars, यानि कि stars के बारे में हम लोगो basically पढ़ना है, चाप्टर में कि stars क्या होते, कैसे वो आते हैं, इसमें हम लोग sky watching हो गया, फिर ऐसे बहुत सारी चीजे होती है, वो हम लोगो discuss करना है, तो आज पहला lecture है, तो basic introduction lecture दूँगा यहाँ पे, थोड़ा छोट अंधेरा जब होता है, रात जब होती है, सूरज जब ढ़ल जाता है, sunset होने के बाद, तो हम आस्मान की तरफ जब देखते हैं, तो उसमें टिम्टिम आते हुए, तारे हमें नजर आते हैं, तारे क्या होता है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे आगे, लेकिन सबसे पहली बात, श्टार जो होता है, यह कहां प्रेजन्ट होता है, अगर आप देखोगे, तो यह हमारा पूरा क्या है, that is ब्रह्मान, ब्रह्मान in the sense, यूनिवर्स, ठीक हैं, हम लोग यूनिवर्स बोलते हैं, तो यूनिवर्स में क्या होता है, जैसे कि आपको एक चीज़ पता है, कि हम रहते हैं, प्रिथवी ग्रह पे, ठीक है, हम कहां रहते हैं, दोस्तों, हमारे अर्थ पे रहते हैं, ठीक है, तो अर्थ जो है हमारा एक थर्ड प्लानेट है हमारे सोलार सिष्टम, उसके बार में बताऊंगा, सभी को पता है दोस्तों, कि हम जो ब्रह्मान में रहते है जो आपका galaxy होता है, जो ब्रह्मांड में हम रहते हैं, उसमें total कितने 8 planet है, और एक सबसे बड़ा जो चीज है, जिसका नाम है sun, एक sun है यहाँ पे, उसके बाद उसमें planets होते हैं, जिसमें से हमारा यह first हो गया, second हो गया, third number पे earth होता है, फिर मार्स होता है, fourth number पे, उसके Uranus, Neptune, ऐसे total 8 planet है, जो कि क्या करते हैं, यह sun के क्या करते हैं, जो planet से वो चक्कर काटते हैं, इस प्रकार से, ऐसा आप देखोगे, तो चकर काट रहे, ओके, अब सबसे पहली बात, यहाँ पे, एक सवाल यह भी आता है, मेरे जहन में, कि यार यह जो अर्थ है, यही एक ऐसा planet है, जिसमें life present है, यानि कि अगर पूरे के पूरे आप 8 planet आप consider कर, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, एक जितने भी 8 planet है, कौन-कौन से है, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus और Neptune, यह आपको याद रख लेना है, कभी कबार question पूछ लेता है, बट basically यह chapter में इतना ज्यादा important नहीं है, फिर भी मैं आपक अच्छा होता है, carbon dioxide होगा, plants के लिए अच्छा होता है, यह present है, पानी present है, इसके लिए हम लोग जिंदा रह पाते हैं, और Earth के उपर हम लोग survive कर पाते हैं, लेकिन बाकी जो planet से, उनमें ऐसा नहीं है, सिर्फ एक Mars एक ऐसा planet है, अर्थ के अलावा, एक Mars एक ऐसा planet है, Earth से निकल के Mars के उपर जा सकते हैं, इसके लिए हमारे satellites वगरे launch होते रहते हैं, Mars के उपर spaceship बेजा जाता है, ताकि उधाँ पे रह सके और जीवन बसाया जा सके, यह possible है, यह पॉसिबल है कि नहीं बोलूगा, प्रिडिक नहीं कर सकता है, लेकिन हो सकता है, 100 साल बाद हो सकत सकते हैं, कब क्या हो सकता है, चलो यह तो basic बात होगे, लेकिन हम बात करते हैं, स्टार्स की, तो हम जब Earth पे रहते हैं, पृत्वी पे हम रहते हैं, तो हम इंसान जो है पृत्वी पर रहते हैं, और आसमान की तरफ देखते हैं, तो यह पूरा क्या है, यह पूरा हमारा क्य बात करूँ आगे तो ऐसे बहुत सारे प्रेजन्ट है और उसमें भी अपने अपने सोलार सिस्टम होंगे हम ऐसा नहीं बोल सकते हैं कि सन सी फेकी है हम बोल सकते हैं कि सन बहुत सारे तो यह सब चीज का साइंटिश लोग अभी भी खोज खबर कर रहे हैं स्पेस इतना रहते हैं और चक्कर काटते हैं सन का जिसमें अर्थ पर हम रहते हैं यह पता है तो स्टार्स का क्या खेले स्टार्स इस वन अपोस्ट इंपोर्टेंट ठींग जैसे कि आपको पता होगा कि जो हम आस्मान की तरफ देखते हैं जो स्टार्स होते हैं तो स्टार्स मतलब क्या होता है, एक तरीके से gases के बने हुए, एक तरीके से आप बोल सकते हो structures होते हैं, जैसे sun है आपका जो सबसे बड़ा star खुद है sun sun जो है, वो खुद एक सबसे बड़ा star है, तेकि ना ऐसा माना जाता है कि अब ये जो हमारा solar system है जिसमें हम रहते हैं, ये हमारा solar system है जो ब्रह्मान्ट है, हमारे लिए अर्थ वाला, इसमें सबसे बड़ा जो चीज है, वो sun है और सबसे बड़ा star को माना जाता है, बाकी ये जो क्या है? प्लानेट से और एक चीज है, star के पास खुद का light होता है, star जो होता है खुद अपना light को छोड़ सकते हैं, यानि कि चमकते होई दिखाई देंगे, लेकिन प्लानेट जो है खुद के बास उनका light नहीं होता है, वो लोग क्यों चमकते हैं अगर हम दूसरे planets को देखेंगे यहां से टेलिस्कोप के थुरू, तो हमें वो चमकते होई दिखाई देंगे प्लानेट भी चमकते होई दिखाई देंगे, लेकिन उसका खुद का light नहीं होता है, वो sun का reflection होता है sun का जब light पढ़ता है, तो हमें दिखाई देता है तो यह basic चीज में आपको बता रहा था दोस्तो तो यह तो कुछ, like extra knowledge में आपको दिया है, conceptual knowledge दिया है उमीद करता हूँ कि आपको help करेगा, अब चलते हैं सीधा मुद्दे की बात पर, जो stars के बारे में बता रहा था आपको याद रखना है कि stars जो होते है, it born from nebulae और nebulae क्या होता है, nebulae की अगर मैं बात करूँ तो nebulae are the clouds क्या होते हैं, एक तरीके से clouds होते हैं, हमारा जो आसमान में cloud होते है वैसा cloud ने, एक ऐसे clouds होते हैं, जो कि क्या करता है, इसमें mainly कौन सी gases भरी होती है, hydrogen gas और dust particles भरे होते हैं, तो in short में क्या बलूँगा कि nebulae क्या है, एक तरीके से cloud है, जिसमें आपका hydrogen gas और बहुत सारे dust particles जो है, इसके अंदर present होते हैं, यही जब इकटा हो जाते हैं, यही जब आपस में मिल जाते हैं और यह particles present हैं, cloud में, यह एक दूसरे को इतना attach हो जाते हैं, एक दूसरे से इतना attract हो जाते हैं by means of some pressure, कुछ pressure के कारण एक दूसरे से attract हो जाते हैं एक दूसरे के उपर, और इसके पीछे reason क्या है gravity है, क्योंकि हमारा पृत्वी के पास क्या है, गृत्वा कर्शन है, और पूरे स्पेस में भी कहीं नहीं, ग्राविटी है तो वो gravity के कारण क्या होता है, particles आपस में attract हो जाते हैं, चिपक जाते हैं, जिसके वज़े से cloud जो होता है, जो cloud था, वो dense बन जाते हैं, गाड़ा बोलते हैं, गाड़ा, dense बन जाता है, उसके बहुत सारे particles आ जाते हैं यही जो cloud होता है, दोस्तों, इसी चीज को एक shape मिलता है, जिसको बोलते हैं, आपको समझ गया, कि मैंने क्या बोला, कि उसका cloud dense हो जाता है, और at the same time, उसमें क्या आ जाता है, जब यह gases और dust particles जब एक दूसरे के attract हो रहे थे, एक दूसरे के के करीब आ रहे थे, attach हो रहे थे pressure के कारण, और gravity के कारण, तो इन में क्या हो जाता है, tremendous amount of temperature भी बढ़ जाता है, pressure तो ही, tremendous amount of, बहुत जादा amount of, pressure तो आ रहे है, लेकिन उतना ही, tremendous amount of, उसमें temperature जो है, वो increase होने लगता है, and because of that increase in temperature, दोस्तों, वहाँ पे क्या होता है, कि जो stars होते है, उसके अंदर जब heat produce हो stars में, तो stars यानि sun, जो मैं example की तरह बात कर रहा हूँ, जितने stars होते हैं, चोटे वाले वो अलग है, ठीक है, कुछ stars हो ऐसे होते हैं, जो sun से भी बड़े होते हैं, ठीक है, उसके बारे में भी चर्चा करेंगे, लेकिन आब मैं बात कर रहा हूँ sun की, तो sun में, अगर मैं example क light भी produce होता है, और वो पूरा light हमारा solar system को देता है, ठीक है, हमारे जितने भी planet से उसको provide करता है, तो in short मैंने क्या बोला, कि because जब ये clouds आपस में नजदीक आए, gas जब नजदीक आया, तो उसमें बहुत ज़्यादा heat produce हुआ temperature के वजए से, जिसके वज़े से आपका जो cloud है, वो क्या हो जाएगा, एक तरीके से बहुत ही आता bright हो जाएगा, चमकीला हो जाएगा, और उसी चीज को हम लोग क्या बोलते है, श्टार बोलते हैं, जो कि अगर हम दूर से देखेंगे, है तो वो round, spherical shape है, है तो वो round, लेकिन जब हम लोग earth से उसको देख रहे हैं, हम कुछ ऐसा shape बनाते हैं, कुछ ऐसा shape बनाते हैं, दिल का, लेकिन ऐसा shape होता है, बहुत अलग होता है, बस हम लोग दिखाने के लिए बनाते हैं, वब 가지 Star से दिखने के लिए लेकिन actual में वैसा था रहे होता है, है और आगे बढ़ते हैं, तो इन शर्ट मैंने क्या बॉला, इ स्टार में कुन सा गैस भरा हुआ है hydrogen gas तो यह अकसर बहुत ज्यादा पूछा जाने वाला कोशन है कि बताओ कि स्टार में कुन सा गैस है तो आप बोल सकते हैं कि hydrogen तो मैं जैसे मैं बात करता कि जो श्टार होते हैं उसके टाइपस की अगर मैं बात करू तो एक होता है उसमें ordinary star ordinary star मतलब साधारन सा आपको चमकता वह दिखाई देगा जो साधारन सा रहेगा वह हो गया आपको ordinal star और दुसरा एक और star होता है massive star यानि कि बहुत बड़े-बड़े star भी होते है massive यानि कि बहुत बड़ा star आपको नजर आ रहा है अगर बहुत बड़ा दिख रहा है size में तो वो हो जाएगा massive star इसके अलावा अगर बात करें कुछ ऐसे star होते हैं red color के होते है और बड़े भी होते है तो red giant यानि लाल और बड़ा star तो उसको बोलते हैं हम लोग red giant star तो red giant star के अलावा अगर मैं बात करूँ एक होता है neutron star तीक है neutron star हो गया तीक है और फिर होता है एक और concept है black hole आपको पता ही होगा है तो जरूर से मैं आपको बता हूँगा कि वह black hole क्या होता है बहुत important है big bang theory black hole यह बहुत ही मज़ेदार चीज है यार space के बार में पढ़ने में मज़ा ही कुछ और है तो यह जरूर से आप करना ओके यह तो बात होगई types of star की वेनस है फिर हमारा अर्थ है मार्स है जूपिटर है साटन है यूरैनस और यह जो हमारा solar system है यानि planet और sun का जो system है हमारा वो सबसे छोटा system माना जाता है तीक है मतलब आप imagine कर सकते हो है दुनिया इतनी नहीं है हम तो प्रिथवी के ऊपर रहते है तो हमारा प्रिथवी कितना बड़ा लगता है हमें तो सोचो यार ऐसे कितने आठ planet है sun है और यह तो एक galaxy का हिस्सा है और उसके अलावा भी सोचो और भी कितने सारे होंगे मतलब किसी ने देखा ही नहीं है उस हम लोग पिचर में movies वगरे में दिखाते हैं लोग कहां कहां चले जाते हैं दूसरे ग्रह पे चले जाते हैं इतना आसान नहीं होता दोस्तों तो हमारा जो इंसानियत है यानि humanity जो है वो अभी still scientist लोग research कर रहे हैं यार क्या है इसके पीछे जाननी की कोशिश कर रहे हैं alien होते हैं नहीं होते हैं exist करते हैं नहीं करते हैं यह सभी चीज के उपर खोज अभी जा रही है दोस्तों कुछ भी हो सकता है we can't predict anything because anything is possible we cannot say कि यार science है science कितना गहराई तक जा सकता है वो हमें नहीं पता इसके लिए science subject बहुत ही अच्छा होता है अगर आप इसके बारे में deep mean knowledge में पढ़ोगे तो आपको बहुत help करेगा ठीक है तो जैसे मैंने बोला कि हमारा solar system क्या है एक पार्ट एक छोटा सा हिस्सा है किसका galaxy का जो हमारा solar system जो है दोस्तों solar जो system है इसमें बहुत सारे stars जब आपस में मिलके रहते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं और galaxy जो होता है many times larger than the solar system जो galaxy होते है solar system उसका छोटा सा हिस्चा है तो सोचो आप galaxy क्या होगा बहुत ही बड़ा होगा solar system से कई गुना जादा बड़ा होगा many many times larger than the solar system there are lakhs of stars in the Milky Way हमारे Milky Way में हमारे आकाश गंगा में lakhs of stars मतलब lakhs क्या करोड़ो होंगे lakhs of stars present है लेकिन हमें कुछ ही दिखाई देते हैं बहुत सारे ऐसे होते हैं जो काफी दूर होते हैं तो उसकी light हमारे तक नहीं पोश पाते हैं कुछ तो ऐसे star होते हैं जो हमारे sun जो कि ऐसा माना जाता है कि सबसे बड़ा star है sun को ही बोलते हैं हम लोग सबसे बड़ा star लेकिन ऐसे बहुत सारे star है जो हमें पता नहीं वो sun से भी बड़े हैं ऐसा माना जाता है according to the research of science and technology तो वो कुछ ऐसे होते हैं bigger than the sun होते है और sun भी आपको पता यह star ही है यह था हमारा आज का introductory part जिसमें मैंने आपको stars क्या होता है कैसे formation होता है क्या-क्या गहराई होती है space की बारे में थोड़ा बोध अपनी तरफ से जो मैंने जानकर ही देनी की कोशिश किये उमीद करता हूँ कि आपको यह समझ में आ गया होगा तो आज का lecture इतना ही हम लोग next lecture में आपके लिए लिकर आजएंगे जल्द से जल्द lecture number 2 में जिसमें आपको actual topic जो constellation होता है watching the sky, horizon वगरे क्या होता है तो यह वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें comment करके बताईएगा अपनी राय और suggestion जरूर से दीजेगा और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है useful लगा है friends तो प्लीज वीडियो को like कीजेगा share कीजेगा यार बहुत important हो जाता है share करना करदो जितने भी हमारे महराश्च्ट्र स्टेड बोर्ड के स्टूडेंट सब तक फैला दो हर एक बच्चा यहाँ पे वीडियो देखना चाहिए ताकि उसका each and every topic और conceptual knowledge क्लियर हो जाए और बहुत ही अच्छे हो जाए हमारे सब students पढ़ाई में और देश का नाम रोशन करके दिखाए तो ज़रूर से like, share and subscribe कर देना चैनल पे अगर आपने नहीं किया अब तक और साथ में बेल आइकन को हिट कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियोस अपलोड करते हैं तो आप लोग को notification मिलती रहेगी तो मिलते हमारे अगले वीडियो में यह वीडियो देखने के लिए thank you and goodbye